Assalam o alaikum मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आज मैं Rubykarachifood में बहुत यमी और देसी village style sarso ka saag और makki ki roti ki recipe लेकर आई हूँ, जो कि आपको बहुत पसंद आने वाली है। मैंने बहुत मेहनत से तैयार की है, स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को शेयर किया है, इसलिए कोई भी क्लिप आपसे मिस ना हो जाए, इसलिए इस रेसिपी को फुल वॉच करें ताकि समझ में आए।
चलिए करते हैं अपनी रेसिपी को स्टार्ट। ये देखिए, हमने इस तरह की सरसों ले ली है। तकरीबन हमने वन के जी सरसों ली है और हमने इसको तोड़कर कटिंग कर लिया है। ये पालक लिया है हमने, तकरीबन हाफ़ के जी इसमें पालक ऐड होगा। इसको भी हमने पत्ते तोड़कर इसकी कटिंग कर ली है। और ये हमने बथुआ लिया है, बथुआ भी हमने हाफ़ के जी लिया है। देखिए कितना अच्छा बथुआ है ये, बहुत ही यमी लग रहा है अभी से ही। दो गड्डी सोया की ले ली है, सोया साग में ना हो तो मज़ा ही नहीं आता है। अब हम करते हैं रेसिपी को स्टार्ट। सबसे पहले हमने एक पैन में पानी ले लिया है, इसके लिए बड़ा पतीला चाहिए होता है। और हमने ये सरसों को वॉश कर लिया है कटिंग करने के बाद बहुत अच्छी तरह से, क्योंकि मट्टी होती है इसके अंदर। ऐड कर दिया है हमने बॉयल पानी में। पानी तकरीबन दो से तीन गिलास हमने लिया है, क्योंकि साग ऑलरेडी बहुत पानी रिलीज़ करता है, इसलिए हमने दो से तीन गिलास पानी लिया है। ये हमने बथुआ ले लिया, जिसे बाथू भी कहते हैं। अच्छी तरह से वॉश कर लिया है, इसमें भी मट्टी होती है, ऐड कर दिया है साग में। बथुए का टेस्ट sarso ka saag में बहुत यमी लगता है, बहुत मज़ेदार टेस्ट होता है बथुए का, इसलिए हम लाजमी ऐड करते हैं। अब हमने पालक ले ली है हाफ़ के जी, जिसे हमने कटिंग करके अच्छी तरह से वॉश कर लिया है, क्योंकि बहुत मट्टी होती है, इसलिए हमने लाजमी चार से पाँच पानी निकालना चाहिए साग का। सब साग हमने ऐड कर दिया है। अब हमने कवर कर देना है तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए, ताकि साग पानी में नरम होके मिक्स हो जाए। अच्छी तरह से चला लेंगे, मिक्स कर देंगे साग को, ताकि पानी में अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। इसलिए हमें तकरीबन साग को नरम करना है। अभी हमने साग को फुल कुक नहीं करना है, बस सॉफ्ट करना है। जैसे ही सॉफ्ट हो जाएगा साग हमारा, तो हमने इस पानी को निकाल देना है, कवर करके रख देंगे अभी इसको दस मिनट के लिए। और ये देखिए बहुत अच्छी तरह से बॉयल आ गया है साग में। अब हमने ये जो पानी है, और ये पानी हमने दो से तीन गिलास रखा था, जो कि तीन गुना बढ़ गया है। अब हमने ये पानी निकाल देना है, जिसके लिए हमने कवर कर दिया है। कवर करने के बाद स्ट्रेनर में इसको स्ट्रेन कर देंगे, ताकि सारा पानी जो है इसका निकल जाए। सारा साग हमने छान लिया है और देखिए पानी कितना सारा हो गया है। तकरीबन दो से तीन गिलास हमने लिया था और साइज़ में तीन गुना बढ़ गया है। अभी जो साग हमारा बचा है, इसमें हमने साफ़ पानी ऐड करना है।
ये पानी ऐड करने से साग में कड़वाहट जो होती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, इसीलिए हमने वो पानी निकाल दिया था। ये देखिए बॉयल बहुत अच्छे से आ गया है साग में। अब हमने घुटाई कर देनी है। अब जितनी भी मेहनत जो होती है साग की वो हमने अब करनी है। जितनी अच्छी घुटाई होगी उतना अच्छा ही साग तैयार होता है। अब हमने इसमें सोया ऐड कर देना है, जो कि हमने कटिंग करके बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। इसकी खुशबू और टेस्ट बहुत अच्छा लगता है साग में। हमने अच्छी तरह से मिक्सिंग कर देनी है, घुटाई कर देनी है। हम चाहें तो ब्लेंडर जार में भी इसको ग्राइंड कर सकते थे, लेकिन हमने इसको ग्राइंडर जार में मिक्स नहीं किया। हमें इसी तरह ही घुटाई अच्छी लगती है। साग में घुटाई के लिए जितनी अच्छी मेहनत हम हाथ से कर सकते हैं उसी से ही हमारा टेस्ट बहुत अच्छा आता है और असल टेस्ट जो है साग का इसी तरह ही घुटाई करने से आता है। मिक्सी जार में मिक्स करने से टेस्ट वो नहीं आता जो इस तरह घुटाई करने से आता है। कवर कर दिया है थोड़ी देर के लिए हमने। कवर हटाने के बाद हमने इसमें कुटी हुई मिर्च, नमक और हरी मिर्चों को हमने चॉप कर लिया है बारीक। आपको स्पाइसेस अगर कम या ज़्यादा करने हैं तो स्किप कर सकते हैं या मज़ीद और ऐड कर सकते हैं। मुझे इतने ही स्पाइसेस रखने थे। अब हमने ये स्पाइसेस ऐड करने के बाद भी अच्छी तरह से घुटाई कर देनी है। जितनी अच्छी घुटाई होगी उतना ही अच्छा साग तैयार होगा। तकरीबन तीन घंटे हो गए हैं साग को पकते हुए। कवर कर दिया है। अब हमने इसमें आलन के लिए हमने आटा ले लिया है और आटे को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है, बेटर तैयार करना है। मिक्सिंग जितनी अच्छी होगी साग हमारा उतना ही अच्छा तैयार होता है। साग में आटा ना हो तो मज़ा ही नहीं आता। अगर आपके पास मकई का आटा है या बेसन है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास मकई का आटा नहीं था, मकई का आटा आने में देर हो गई थी और साग मेरा तैयार तकरीबन होने वाला था, तो इसलिए मैंने इसमें आटे का घोल डाल दिया है। इसका भी टेस्ट अच्छा होता है। अगर मकई का आटा है तो उसकी तो बात ही खैर अलग होती है। पानी ऐड कर दिया है हमने, जितनी थिकनेस रखनी है हमने उतना ही पानी इसमें ऐड कर दिया है, क्योंकि बहुत अच्छे से साग हमारा घुट गया है। अब पानी ऐड करने के बाद भी हमने अच्छी तरह से घुटाई करनी है इसकी और और हमने इस स्टेज पे जब हमने पानी डाला है तो इसमें हमने मटर ऐड कर दिए हैं ताकि साथ ही साथ इसमें मटर भी कुक हो जाए। हमारे घर में जब भी साग तैयार होता है तो हम इसे मटर लाजमी डालते हैं, क्योंकि मटर हमें बहुत पसंद है। अगर आपको मटर पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। हमें बहुत पसंद है तो हमने इसलिए ऐड कर दिया है। साग हमारा तैयार हो गया है। अब हमने साग को डिश आउट कर लेना है और डिश आउट करने के बाद हमने इसका अच्छे से तड़का तैयार करना है। चलिए अब कर लेते हैं तड़के को तैयार। सबसे पहले हमने एक छोटी कढ़ाई ले ली है, उसमें हमने घी को ऐड कर दिया है। घी को ऐड करने के बाद हमने इसमें चॉप गार्लिक ऐड कर दिया है। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है साग में। हमने अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई कलर देना है लहसुन को। अब हमने इसमें गोल लाल मिर्च ऐड कर देनी, इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है। तड़का हमने ऐड कर देना है साग में। देखिए कितना अच्छा मज़े का तड़का हमारा साग में ऐड हो गया है।
अब हमने मकई की रोटी को तैयार करने के लिए मकई का आटा ले लेना है।
चलिए करते हैं रेसिपी को स्टार्ट। एक हमने मिट्टी का बोल ले लिया है, जिसमें हमने मकई का आटा ऐड कर दिया है। खालिस आटा है ये, इसमें हमने किसी किस्म के आटे की मिलावट नहीं करी है। मकई का आटा पहले से ही हमने छान के रख लिया था। अब हमने इसमें नमक ऐड कर दिया है। नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मिक्सिंग कर दी है ताकि नमक अच्छी तरह से मकई के आटे में मिक्स हो जाए। अब हमने इसमें नीम गर्म पानी ऐड करते रहना है थोड़ा थोड़ा करके। जिस तरह हम सॉफ्ट डो तैयार करते हैं नॉर्मल आटे की, जिससे हम रोटियां बनाते हैं, उसी तरह से ही हमने इस आटे को भी तैयार करना है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते रहना है और मिक्सिंग करते रहनी है इसी तरह से ही। नीम गर्म पानी से मकई का आटा बहुत अच्छे से सॉफ्ट तैयार होता है और सॉफ्ट सी डो बन जाती है और रोटियां भी बहुत अच्छी तैयार होती हैं सॉफ्ट बिल्कुल। आटा हमारा इकट्ठा होना शुरू हो गया है। अब ये देखिए हमारी ये एक जगह इकट्ठा हो गया है आटा और सॉफ्ट सी डो बन गई है। अब हमने आटे को मसलते रहना है और हाथों की हथेलियां जो होती हैं, साइड का जो हिस्सा होता है हथेलियों का, उससे हमने इस तरह करके मसलते रहना है। ये आटा इसी तरह से ही गुनता है, मुक्कियों से ये आटा नहीं गुनता है, हाथों की हथेलियों से ही सॉफ्ट होता है और चिकनाहट आती है इस आटे में। जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ उसी तरह ही करते रहना है। अब मैंने मुक्की का इस्तेमाल किया है क्योंकि बहुत अच्छी तरह से आटा चिकना हो गया है और सॉफ्ट सी डो तैयार हो गई है। तो मैंने अब दोबारा से इसको हाथों की हथेलियों की मदद से मसलना शुरू कर दिया है ताकि और चिकनाहट आ जाए और सॉफ्ट सी डो तैयार हो जाए। जितनी सॉफ्ट सी डो तैयार होगी उतनी ही अच्छी हमारी रोटी भी तैयार होगी। ये देखिए आटा मेरा कम्प्लीटली तैयार हो गया है। अब मैंने इसको कवर करके रख देना है तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। ये देखिए 10 से 15 मिनट हो गया है, कवर मैंने हटा लिया है। अब मैंने रोटी तैयार करनी है, बिल्कुल रेडी है मेरा आटा। अब मुझे जितनी रोटी तैयार करनी है और जिस साइज़ की तैयार करनी है उसी साइज़ के ही मैंने आटा तोड़ लेना है और आटा तोड़ने के बाद इसके पेड़े तैयार कर लेने हैं। बहुत सॉफ्ट आटा होता है, इस आटे में लचक बिल्कुल भी नहीं होती है नॉर्मल आटे की तरह, इसलिए इस आटे को बेलने का तरीका भी अलग होता है। मैंने पांच पेड़े तैयार कर लिए हैं और एक मैंने शॉपर ले लिया है जिसे मैंने कटिंग कर लिया है। इस शॉपर पे रख के मैं एक पेड़े को हाथ से प्रेस करूँगी और मैंने ग्रीसिंग कर ली है इस शॉपर को ताकि आटा इसमें चिपके नहीं। अब मैंने हाथों की हथेली की मदद से इसको बढ़ाते रहना है। इस तरह से भी रोटी तैयार होती है, लेकिन मैं हाथ से बढ़ाने के बाद इसको रोलिंग पिन से बेलूँगी। दो तरीक़ों से मैंने रोटी को बेलना है। ये पहला तरीका है, जिस शेप में भी रोटी बिल जाए मैं इसी शेप में ही इसको बना लूँगी। ये देखिए इस शेप में मेरी रोटी बिल गई है। अब मैंने शॉपर को हटा लेना है, एक साइड से मैंने हटा लिया है। इसी तरह से ही मैंने आराम से दूसरी साइड से भी हटा लेना है। और ये देखिए जिस तरह से ये रोटी तैयार हुई है, थोड़े से साइड किनारे जो है साइड इसके मैंने
ठीक कर लेने हैं ताकि राउंड शेप में आ जाए। ये देखिए इजीली हाथ में आ गई है, हट गई है चॉपर से। अब मैंने इसको तवे पे रख दिया है। अब मैंने इसको सेकना है। ये देखिए हाथ की, हाथों की मदद से मैंने इसको प्रेस कर लिया है और मैंने इसको अच्छी तरह से सेकना शुरू कर दिया है। अब मैं इस स्टेज पे इसमें घी ऐड कर दूंगी। आप इसको पराठा भी कह सकते हैं मकई का और रोटी भी कह सकते हैं। ये पहला तरीका है मेरा रोटी तैयार करने का। इसके बाद मैं दूसरे तरीके से रोटी तैयार करूंगी और दूसरे तरीके से ही मैं बेलूँगी।
ये देखिए मकई का पराठा कितना मज़ेदार सा तैयार हो गया है।
अब मैं दूसरा तरीका बता रही हूँ आपको। देखिए इस तरह, जिस तरह से मैंने पहले वाली रोटी बेली है इसी तरह से ही सेम मैंने ये रोटी भी बेल ली है। अब मैंने कोई राउंड शेप का बर्तन ले लिया है बड़ा सा, जितनी साइज़ की मैंने रोटी तैयार करनी है। अब जितने भी इसके एक्स्ट्रा किनारे हैं उसको मैंने कट कर लिया है। ये देखिए गोल सी रोटी तैयार हो गई है मेरी। रोलिंग पिन से बेलने से राउंड रोटी तैयार नहीं होती है, किनारे इसके टूटने लग जाते हैं। अब मैंने इसको तवे पे डाल दिया है। इसको मैंने हाथों की मदद से प्रेस कर लिया है। किनारे जो भी इसके मोटे हैं उसको मैंने हाथों की मदद से दबा लिया है ताकि किनारे जो है इसके पतले हो जाएं। और मैंने इसको सेकते रहना है घुमा घुमा के इसी तरह से। साइड चेंज कर देंगे। अब मैंने इसमें किसी किस्म के घी या ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया। नॉर्मल आटे की रोटी की तरह ही इसको सेकूंगी, जिस तरह नॉर्मल आटे की रोटी सिकती है। देखिए कितने अच्छे से सिक रही है और बहुत सॉफ्ट रोटी तैयार हुई है ये, बनिस्बत ऑयल वाली रोटी के जिसे मैंने घी लगाया था वो थोड़ी सी क्रिस्पी हो गई थी, लेकिन ये रोटी यकीन मानिए इतनी अच्छी और सॉफ्ट तैयार हुई थी, बहुत मज़ेदार लगी थी खाने में। ये रोटी सिक चुकी है, मैंने इसको हटा लिया है। अब मैंने तीसरी रोटी को भी इसी तरह से ही बेल कर राउंड शेप में डाल दिया है तवे के ऊपर। देखिए कितनी अच्छी रोटी तैयार हो रही है और कितनी अच्छी सी राउंड शेप में ये रोटी भी तैयार हुई है। इसको ही मैंने घुमा घुमा के इसी तरह से एक साइड से सेकना शुरू कर दिया है, साइड चेंज कर दी है। दूसरी तरफ से भी मैंने ऐसी प्रेस करके सेकना है। बहुत जल्दी से और बहुत अच्छी रोटी तैयार होती है इस तरह से और बहुत मज़ेदार, बहुत लजीज रोटी तैयार होती है ये। इसी तरह से मैंने सेक लिया जिस तरह मैंने बाकी रोटी को सेका है। इजीली सीख जाती है ये रोटी। और मैंने सिलेंडर पे बनाई है ये रोटी क्योंकि हमारे घर में गैस नहीं थी। तैयार हो गई है। अब मैं इस रोटी को भी निकाल लूँगी। चौथी रोटी भी मैं इसी तरह से ही ऐड कर दूँगी, इसी तरह से ही दबा दबा के सेकूँगी इसको भी स्पून की मदद से या किसी कोई कपड़ा लेना है, अगर आपके पास कोई कपड़ा है तो उससे दबा के सेक लें, उससे भी बहुत अच्छी सीख जाती है।
तकरीबन पाँच रोटियाँ मैंने तैयार की हैं मकई के आटे की और बहुत इजीली बहुत आसानी से तैयार हो गई हैं और इन रोटी को मैंने साग के साथ सर्व किया था। मक्खन लगाकर sarso ka saag के साथ इस रोटी को खाने की बात ही कुछ और होती है। बहुत लजीज हमारी रोटी तैयार हुई है।
sarso ka saag के साथ makki ki roti का कॉम्बिनेशन बहुत ही मज़े का लगता है, बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको sarso ka saag और makki ki roti की recipe अच्छी लगी है तो मेरा चैनल rubykarachifood को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और दीजिएगा इजाज़त अगली रेसिपी तक के लिए मुझे। अल्लाह हाफिज़।